क्लाउश चैनन जो की इन्फोमिशन थिओरी के पिता कहा जाते हैं जिन्होंने डिस्टल सर्कीट का अविस्कार किया था या काम उन्होंने मास्टर डिग्री लेने को दौरान किया जब वे 21 साल के थे इसके साथा से आज हम इंटरनेट पर कुछ भी एक्सिस्क कर सकते हैं सिंबॉलिक्स टॉट कॉम सबसे पहला और सबसे पुराना डोमेन हैं जिसे 15 मार्च 1985 को बनाया गया था वर्ड वाइड वैब का आविस्कार 12 मार्च 1989 को टिम बर्नर ली ने किया था वर्स 1978 में भारती अमेरिकी विये सिवा यही दुरई ने एक कंप्पूटर प्रोग्राम तयार तिया जिसे इमेल कहा गया इसमें इन बॉक्स आउटबॉक्स फोल्डर्स मेमो अटेच्मेंट ऑप्शन थे थैंक यू पर वाचिंग दोंगे तो सब्सक्राइब लाइक शेयर और कमेंट